आज सिकंदरा विधान सभा के दो प्रखंडों का बूत अध्यक्ष बहुत सच्चव एवं बूत सचेतक एवं मत्ताता समवाहक का सम्मेलन एवं प्रशिक्षन शिविर का आयोजिन सिकंदरा प्रखंड के माही विवाह भवन में भव्य तरीके से आयोजित किया गया सिकंदरा प्रखंड में आज तक की सबसे बड़ी लोजपा की कार्यक्रम मानी जा रही है इस कार्यक्रम के अध्यक्षता दलित सेना के प्रखंड अध्यक्ष पवन आजाद ने किया एवं संचालन विकास मंडल ने किया और इस कार्यक्रम के मुख्य अतिती दलित सेना के कर्मट एवं सशक्त और लोक्प्रिय जिला अध्यक्ष रवी शंकर पास्वान थे. एवं गरिमामे उपस्थिती पूर्व सांसत प्रतीनिधी श्री जीवन सिंग एवं युवा लोजपा के जिला अध्यक्ष निर्भय. पवन आजाद चात्र लोजपा के प्रखंड अध्यक्ष गनहया पास्वान पंचायती राज प्रकोष्ट के प्रखंड अध्यक्ष लक्ष्मन यादव अलीगंज के दलित सेना प्रखंड अध्यक्ष अर्विंद कुमार अलीगंज के आईटी सेल के प्रखंड अध्यक्ष हिमान्शु कुमार सिंग एवं लोजपा के प्रखंड अध्यक्ष रहुल कुमार आईटी सेल के प्रखंड अध्यक्ष अलीगंज गौतम कुमार पंचायती राज के प्रकोष्ट के प्रखंड अध्यक्ष नागिश्वर यादव सिकंदरा के प्रखंड अध्यक्ष महिला सेल शांती देवी अली गंज के प्रखंड अध्यक्ष महिला सेल्सोना देवी एवं खेरा प्रखंड अध्यक्षनिल सिंः जिला सचिव दीपक सिंः दलित सेना जिला महासचिव मनुज पास्वान आधी शरीक थे। लोगों को भूत अध्यक्ष भूत सचिव को आई कार देकर उनकी जिम्मेवारी एवं कार्यक्षेत्र के बारे में विस्तार से बताया गया एवं आगामी विधानसभा चुनाव में लोजपा की मजबूती और धारदार हो इसके लिए भूत स्तर्तक के संवठन को कागल से उत दारकर धरातल पर आज स्थापित करने एवं प्रशिक्षित करने का कार्य किया गया आज लोग जनसक्ती पार्टी के राष्टी अध्यक्ष एवं जम्मु की लोग पुरिये एवं यसस्विश सांसत आदनी चिराग पासवनजी के निर्देश पर शिकंद्रा पिधान सभा के प्रांगर में इस समारों का आज़न किया गया है जिसमें बूत हद्यक्ष बूत सचीव एवं बूत सचेतक का पर्शिक्षन सह सम्मिलन का आज़न किया गया है जिसमें उन्हें अधिक से अधिक अपने पार्टी के पर्च में कैसे मददान हो मददाताओं को किस तरह से जागरू की या जाए इसी परिपेक्ष में इस समारों का आज़न किया गया है मैं रवी संकर पास्वाम दली सिना जिला दक्ष जमूल